नमस्कार आप सभी का हर्दिक स्वागत हैं आज की इस वीडियो में हम प्रधान मंत्री की क्या कारिय होते हैं एक बारत का प्रधान मंत्री कौन कौन से कारिय करता है क्या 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 उसकी जिम्मेदारियां होती है यह इस वीडियो में हम जानने वाले हैं आप मेरे साथ में अ देखता कौन करेगा प्रधानमंत्री करता है अपनी मर्जी के साब से निर्णई बदल भी सकता है मंदल में जो भी निर्णई हुआ है अगर प्रधानमंत्री उसमें सहमत नहीं है तो निर्णई को वह बदल सकता है किसी मंत्री को त्याग बत्र देने या उसे बरखास्त करने कि सलाह राष्टपती को प्रदान मंतरी दे सकता है यह पावर भी प्रदान मंतरी के पास में है वह सभी मंतरियों की गती वीडियों को नियंतरित और निर्देशित करता है यानि कि सभी मंतरियों को सलाह देता है उनकी गती वीडियों को कंट्रोल करता है और इसके बाद में वह लोगों राश्टपती और संसद के बीच में कड़ी के रूप में कारी करता है यहां पर लोगों भी लिख सकते हैं और यह भी लिख सकते हैं कि परदान मंतरी मंतरी मंदल और राश्टपती के बीच में कड़ी का कारी करता है और संसत के बीश में भी सरकार के मुख्या की रूप में परदान मंत्री पर पूरी सरकार के प्रभावी संचालन की जिम्मेदारी होती है क्योंकि परदान मंत्री है मंत्रियों का परदान है प्रधान मंत्री इसलिए मंत्री बंडल की और सरकार की पूरी जम्मेदारी प्रधान मंत्री के पास में होती है ठीक है यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में आउस से बताएं वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद